हालो प्यारे बच्चो वेलकम बेक टू और अज की जो वीडियो है उसमें हम डेस्कस करेंगे वर्क्षीट नमबर 42 फोर क्लास 6 और मैथेमेटिक्स की बच्चो यह वर्क्षीट है जो आपके लिए 6th of December 2021 के लिए शेडियूल की गई है आज की जो वर्क्षीट है प्यारे बच्चो उसमें हम फ्रेक्षिन का एडिशन जो है वो कैसे किया जाता है वो हम इस वर्क्षीट में जारेंगे वर्क्षीट हो करने से पहले प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर दीचे बेल आइकन को भी प्रेस कर लो ताकि आपको आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन वो समय से मिल जाए sow now let's recall addition of like fractions तो हमने बच्चो पिछे वर्क्षीट में बढ़ा था like fraction unlike fraction mixed fraction कौन से होते है ताइब पढ़ चुके है इस वर्क्षीट में हम revise करेंगे कि अगर हमारे पास like fractions होते हैं अब बात करते है like fraction कौन से होते हैं तो बैचो like fraction होते हैं जिनका denominator same होता है उनको हम like fractions कहेंगे So अगर हम like fractions को add करना चाहते हैं जैसे हम normal simple जोlay default होती हैं उनको हम add करते हैं जैसे देखे अभी example दिया गया है to add like fraction we simply add the numerator हम क्या करते हैं हम numerator को add करते हैं और जो common denominator है उसके उपर लिख देते हैं जैसे 3 by 5 ये एक fraction है plus 1 by 5 एक fraction है दोनों ही ये हमारे क्या है these are the like fractions तो हमने क्या किया हमने 5 को common है तो नीचे लिख दिया और जो 4 है अब देखे 3 और 1 को हमने यहां पे जोड दिया तो क्या आ गया 3 plus 1 क्या आया 4 आया तो हमारे पास क्या हुआ 4 by 5 हमारे पास यहां से answer आ गया clear है अभी हम simple सा एक example आपको देंगे 7 by 9 plus 2 by 9 ठीक है तो 7 by 9 plus यहां पे आप मान लीजिए 3 by 9 मान लीजिए ठीक है अब आपको जल्दी से इसका answer comment करके बताना है कि क्या इसका answer आएगा साथ साथ आप इसको comment जो है करके जरूर बताइएगा बच्चों कि आपको यह वाला like fraction clear हुआ या नहीं हुआ जिसमें हमने क्या सीखा कि same जो denominator है denominator है उसको नीचे लिखके और उपर जो है जैसे हम general add करते हैं वैसे ही हम add करके लिख देंगे next देखे addition of unlike fraction अब बात करते हैं कि जो unlike fraction होते हैं उनको हम add कैसे करते हैं so to add unlike fractions we forced convert them into like fraction and then simply add the numerators and write the sum over the common denominator देखे क्या कहा गया है जो unlike fraction होते हैं unlike fraction क्या होंगे जिनमें denominator वो same नहीं होता तो जो unlike fraction होते हैं उनको हम पहले like fraction में convert करेंगे फिर हम simply उनके numerator को add करेंगे और फिर denominator को जो है हम जो common denominator है वैसे ही लिख देंगे जैसे हमने अभी सीखा है अब यहाँ पे 1 by 2 plus 1 by 3 दिया गया है अब 2 और 3 denominator क्या है वो अलग लग है तो हम देखते हैं देखो 3 into 2 क्या होता है 6 होता है यानि हम क्या कर सकते हैं अगर हम 1 by 2 देखे दुबारा देख लेते हैं अगर हमारे पास 1 by 2 है तो 3 into 2 क्या है मारे पास 6 हमारा common denominator हो सकता है कैसे अगर मैं 1 by 2 को 3 से divide and 3 से multiply कर देती हूं तो इस वाली digit पे कुछ भी फरक नहीं पड़ेगा ये जो है उसके equal रहेगी ठीक है तो ये क्या हो जाएगा 3 by 6 जो है यहां से हमारा answer आएगा तो ये हो गई हमारी ये जो है 6 इसका denominator हो गया अब अगर हम देखे तो 1 by 3 है हमारे पास तो क्या करें हम 1 by 3 को अगर मैं 2 से multiply 2 से divide करती हूं तो क्या आ जाता है 2 by 6 आ जाता है तो हमारे जो denominator है यहां पर सेम आ गए क्या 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 आ गए 3 by 6 आ गया और 2 by 6 आ गया तो अब हम क्या कर सकते हैं बिल्कूल सेम हमने जैसे किया 6 हमारा denominator है तो इसको हमने नीचे लिख लिया और 3 और 2 कितने हो गए 5 हो गए तो 5 by 6 हमारा यहां से answer आ जाएगा ठीक है तो कितना answer आ गया 5 by 6 अब आपको यहां पर यह let's do दिया गया है जो की बहुत बहुत ही simple है जिसके answer आपको करने है देखे question first दिया गया है find the sum of the following like fraction तो जो like fraction आपको दिये गए है उनको आपको solve करना है देखे 7 by 13 plus 4 by 13 तो क्या करेंगे 13 तो common आ गया इसको हम नीचे लिख लेंगे दोनों में denominator same है तो हमने एक बार लिख लिया अब 7 और 4 को जो हम add करेंगे कितना हो गया 11 हो गया तो 11 by 13 हमारा इसका answer आ गया इसी तरह देखे इसमें भी common है 17 by 21 और plus 3 by 21 तो 21 हमने लिख लिया 17 और 3 कितना हो गया 20 हो गया तो 20 by 21 जो है इसका answer हो जाएगा बी जो है इसका right answer हो जाएगा clear है उसके बाद next देखी question number 2 दिया गया है find the sum of the following unlike fraction तो जो आपको unlike fraction दिये गई है इनके answer आपको करने है find करना है sum तो इनका solution हम करेंगे 1 by 1 दोनों का 8 ही आगया है आपको 3 by 8 plus 4 by 5 तो 8 को 5 से multiply कीजिए कितना आगया 40 आगया 8 5 is a 40 ठीक है बच्चो आप देखिए 8 5 is a 40 है तो 3 by 8 into अगर हम इसको 5 से multiply और 5 से divide कर दे तो क्या होगा 15 by 40 आगया और 4 by 5 को अगर हम 8 से multiply और 8 से ही divide कर दे तो हमारे पास आगया 32 by 40 clear है यानि ये दोनों आगये हमारे पास fraction new fraction 15 by 40 और 32 by 40 अब हम क्या करेंगे 40 हमने यहाँ पे क्या ले लिया 40 हमने यहाँ पे common है तो common denominator लिख लिया और 15 plus 32 यानि कितना आगया 47 तो answer कितना आगया 47 by 40 हमारा यहाँ से answer हो जाएगा तो यहाँ से आप जो question है उसका solution कर लेंगे अब हम करेंगे part P तो part P में आपको दिया गया है 5 by 6 plus 3 by 5 तो यहाँ पे 5 into 6 करेंगे तो कितना आता है 30 यानि हमारा common denominator 30 आएगा ठीक है तो 5 by 6 को हम 5 से multiply कर देंगे तो कितना आगया 5 5 is a 25 divided by 30 6 5 is a 30 इसी तरह 3 by 5 है उसको हमने 6 से divide 6 से multiply कर दिया तो हमारे पास आगया 18 by 30 ठीक है कितना आजाएगा बच्चो 18 by 30 अब हम क्या करेंगे अब हम यहाँ से देखे 25 by 30 और 18 by 30 तो हमने क्या किया 30 हमने common था तो निचे denominator सेम लिख लिए और 25 में 18 एड़ कर दीजिए कितना आगया 43 43 by 30 जो है यहाँ से हमारा answer हो जाएगा clear तो यह जो है आप अपनी copy में solve कर लेंगे तो यह थी पैरे बच्चों आपकी आज की maths की worksheet I hope सभी बच्चों को यह clear है कोई भी doubt है तो आप पूछ लीजिए comment कर सकते हो वीडियो अच्छी लगे तो please like कर दीजिए share कर दीजिए और चैनल को भी subscribe कर लीजिए और आपकी जो NCRT book है उसमें से इस तरह की questions को जरूर से practice कीजिए ताकि आपको जो concept है वो बिलकुल अच्छे से clear हो जाए thanks for watching मिलती है next वीडियो में next worksheet के साथ take care bye bye